Hello students, I am Kunal Singh and I am here to teach you about directional ratio of a vector passing through two points. कि अगर दो पॉइंट दिया हुआ है, एक A point X one Y one Z one और एक B point X two Y two Z two, तो डायरेक्शनल रेशियो इस ए बी वेक्टर का, ये जो दो पॉइंट से पास करता हुआ ये वेक्टर है, इसका डायरेक्शनल रेशियो कैसे निकालते हैं? तो ए बी सी ये क्या होता है, किसी भी वेक्टर का डायरेक्शनल रेशियो होता है। अब ए कैसे निकालेंगे, तो एक्स टू में से एक्स वन को घटाएंगे, निकल गया। बी वाई टू में से वाई वन को घटाएंगे और सी जेड टू में से जेड वन को घटाएंगे। तो ए बी सी इस तरीके से निकाल लेंगे। तो ए बी का डायरेक्शन रेशियो क्या हो गया, X two minus X one, Y two minus Y one और Z two minus Z one. तो इस तरीके से दो पॉइंट से पास करते हुए वेक्टर का हम लोग डायरेक्शन रेशियो इस तरीके से निकाल सकते हैं। अब जानते हैं कि अगर हमको A B C direction ratio पता है तो क्या हम लोग Direction Cosines निकाल सकते हैं इसे ए बी वेक्टर का? एल ए बट्टे root under A square B square C square. M कैसे निकालेंगे, बी बट्टे root under A square plus B square plus C square. N कैसे निकालते हैं, सी बट्टे root under A square plus B square plus C square. तो इस तरीके से हम लोग दो पॉइंट से पास करते हुए वेक्टर का डायरेक्शन रेशियो निकाल सकते हैं और जब डायरेक्शन रेशियो निकल जाएगा तो Direction Cosines तो इस फॉर्मूला पर पुट करके निकाल ही सकते हैं। एक एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि ये देखिए, ये आपको दे दिया क्या, टू थ्री फोर, ये एक पॉइंट दे दिया और देखिए दूसरा पॉइंट एट फाइव सेवन। तो हम लोग डायरेक्शन रेशियो इस ए बी वेक्टर का कैसे निकालेंगे, ए निकालेंगे एक्स टू में से एक्स वन घटाओगे, आठ में से क्या करेंगे, दो घटाएंगे, कितना आ जाएगा छः। बी, बी कैसे निकालेंगे, Y two minus Y one, तो वाई टू फाइव में से वाई वन थ्री घटाएंगे, फाइव माइनस थ्री कितना आ गया दो। सी, सी कैसे निकालेंगे, Z two minus Z one, तो Z two seven minus Z one four, तो सेवन माइनस फोर कितना आ गया तीन। तो इस, इस तरीके से ए बी का डायरेक्शन रेशियो हम लोग निकाल दिए, A B C X two में से एक्स वन घटा के छः, Y two minus Y one five minus three two, Z two minus Z one seven minus four three. तो ए बी सी निकल के आ गया छः दो तीन। और ए बी सी पता है तो क्या हम लोग Direction Cosines इस फॉर्मूला पर पुट करके निकाल सकते हैं? तो यहाँ पर पहले निकाल लेते हैं A square plus B square plus C square, यहाँ पर पुट करने के लिए ए कितना छः, छः का स्क्वायर, बी कितना दो, दो का स्क्वायर, सी कितना तीन, तीन का स्क्वायर, कितना आ गया उनचास। तो क्या हो गया, ए क्या हो जाएगा छः बट्टे root under A square plus B square plus C square, value कितना है उनचास, कितना हो जाएगा बी कितना दो बट्टे इसका क्या वैल्यू रूट उनचास, सी कितना तीन बटे रूट उनचास। आपको पता है उनचास किसका होता है? रूट सात का। तो एल बराबर कितना हो गया? सिक्स बाई सेवन। एम कितना हो गया? टू बाई सेवन। एन कितना हो गया? थ्री बाई सेवन। तो इस तरीके से Direction Cosines भी हमारा इस ए बी वेक्टर का निकल गया six by seven L, two by seven M और एन थ्री बाई सेवन। तो इस तरीके से अगर डायरेक्शन रेशियो निकालना है दो पॉइंट के बीच का, कैसे निकालेंगे? पॉइंट मान सकते हैं एक्स वन दो, वाई वन तीन, Z one four, X two eight, Y two five, Z two seven. फिर क्या क्या करेंगे? A X two minus X one करके निकाल लेंगे, B Y two minus Y one करके निकाल लेंगे, C Z two minus Z one करके निकाल लेंगे। तो यहाँ पर ए बी सी आपका डायरेक्शन रेशियो इस ए बी वेक्टर का निकल गया। उसके बाद क्या करना है? Direction Cosines निकालना है, तो एल एम एन इस फॉर्मूला पर पुट करेंगे वैल्यू को और ये इस तरीके से Direction Cosines भी निकल के आ जाएगा। होप आपको समझ में आ गया होगा भाई ए अगर कोई वेक्टर जो दो पॉइंट से पास कर रहा हो तो उसका डायरेक्शन रेशियो कैसे निकालते हैं। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।